आज मैं आपके साथ breakfast की एक ऐसी नई recipe शेयर करूँगी, जिसे बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है, क्योंकि इसमें आपको sandwich का फ्लेवर भी मिलेगा और साथ में चीले का फ्लेवर भी मिलेगा। तो आज की जो ये recipe है, ये टू इन वन recipe है। एक ही recipe में आपको दो तरह के फ्लेवर मिलेंगे। तो अगर आप एक ही तरह का नाश्ता खाकर बोर हो गए हैं तो ये recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही आप इसे ना बच्चों के tiffin box में भी दे सकते हैं, breakfast में भी बना सकते हैं या फिर शाम की छोटी मोटी भूख में भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं मैंने इसे कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक बोल और उस पर रखेंगे छलनी। अब यहाँ पे हम लेंगे करीबन एक कप भर के बेसन और उसे सबसे पहले यहाँ पे छान लेंगे। तो यहाँ पे ना बेसन को छानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पहले से छना हुआ रखा है तब भी आप एक बार उसे छान ज़रूर लें, क्योंकि रखे हुए बेसन में ना गुठलियाँ वगैरह पड़ जाती हैं और उसके बाद जब हम उसका बैटर वगैरह तैयार करते हैं तो अच्छे से परफेक्टली बैटर बन नहीं पाता है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग दो मीडियम साइज़ के चम्मच भर के चावल का आटा। तो यहाँ पे अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तब आप यहाँ पे दो चम्मच भर के सूजी का यूज़ भी कर सकते हैं। चावल का आटा या फिर सूजी डालने से ना हमारी जो recipe बनेगी वो बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन के तैयार होगी। अब यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ले लेंगे। तो सब्जियों में मैंने प्याज, टमाटर, साथ में ही एक गाजर, थोड़ी सी हरी मिर्च और अदरक लिया है। वैसे आप यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं या फिर आपको इनमें से कोई सब्जी पसंद ना हो तब आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे हरी, लाल, पीली शिमला मिर्च का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना सारी सब्जियों को बिल्कुल फाइन चॉप करके तैयार कर लेंगे। साथ में ही जो अदरक लिया है उसे ग्रेट कर लेंगे और गाजर को भी मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे भी बिल्कुल फाइन चॉप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का जो ये नाश्ता है ना, ये झटपट वाला है, एकदम से बन जाता है और बच्चों बड़ों सभी को बहुत अच्छा लगता है। आपने इस तरह इसे कभी बनाकर नहीं खाया होगा तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। अब देखिए यहाँ पे सारी सब्जियाँ हमारी कट चुकी हैं। अब इन्हें उठाएँगे और इस बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ में ही कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर, साथ में ही डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी यहाँ पे हम डालेंगे हींग। अब साथ में ही डालेंगे यहाँ पे वन बाई फोर चम्मच भर के गरम मसाला। और अगर आप नाश्ते को थोड़ा सा और चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर दीजिए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और इसका एक मीडियम थिक बैटर बना के तैयार कर लेंगे। तो बैटर हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाना है, थोड़ा सा रनी बैटर ही हमें इसका बना के तैयार करना है। तो यहाँ पे आपको ना इसका बैटर बनाते समय ये ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग में आप धीरे धीरे करके पानी डालें, एक साथ पानी ना डालें।
तो यहाँ पे पानी धीरे धीरे करके ऐड करेंगे जिससे कि बैटर एकदम स्मूथ बन के तैयार हो। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक पिंच भर के मीठा सोडा।
अगर एक साथ डाल देंगे ना तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे और फिर बैटर अच्छा नहीं बनेगा।
तो यहाँ पे जितनी ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप पानी डालते जाइएगा और उसके बाद हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक चुटकी आपको इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करना है और बेकिंग सोडा नहीं डालना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर बेकिंग पाउडर ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, अगर हो तो डाल दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे बैटर हमारा बनके बिल्कुल तैयार है। अब गैस पे रखेंगे एक नॉन स्टिक तवा और उस पर हम डालेंगे थोड़ा सा बटर और बढ़िया से इसे स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद हम इस तरह दो ब्रेड लेंगे और इन्हें अलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ पे आप चाहें तो मल्टीग्रेन आटे से बने हुए ब्रेड का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे ब्राउन ब्रेड का यूज़ भी कर सकते हैं। बस आपको इस पर बटर या फिर देसी घी लगा के ना अच्छे से अलट पलट के दोनों साइड से बढ़िया से क्रिस्प कर लेना है। और जैसे ही ये बन जाए तब इन्हें निकाल लेंगे और इस तरह इन पे ना थोड़ी सी केचप लगाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी सी केचप यूज़ की है मैंने, साथ में ही बहुत थोड़ी सी म्यूनी लगा दी है और उसके बाद ना इन्हें बढ़िया से इस पर स्प्रेड कर देंगे। तो यहाँ पे भी ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे केचप का ही यूज़ करें, आप चाहें तो यहाँ पे हरे धनिए की चटनी भी लगा सकते हैं या फिर पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगा सकते हैं या फिर शेज़वान चटनी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आपके पास हो वो यहाँ पे आप अच्छे से अप्लाई कर दीजिए। अब यहाँ पे ना तवे को वापस से थोड़ा सा हम ऑयल या फिर बटर से ग्रीस कर लेंगे और हमने जो बैटर बना के रखा है ना वो कम से कम दो से तीन चमचा भर के इस पे बैटर डालेंगे और बढ़िया से पूरे तवे पे फैला देंगे। तो यहाँ पे ना एकदम जैसे कि हम चीला बनाते हैं बस उसी तरह आपको इसे बना के रखना है और एकदम पतला बनाना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है। बस साइज़ आपको काफ़ी बड़ा रखना है, जितना बड़ा तवा है ना उतना पूरा बड़ा आपको यहाँ पे बना के तैयार करना है। और जैसे ही ये ऊपर से ड्राई हो जाएगा थोड़ा सा ऑयल लगा के आप इसे पलट दें और अच्छे से दोनों साइड इसे सेक लें। अब उसके बाद हमने जो ब्रेड पे केचप लगा के रखी है उसे उठाएंगे और इस तरह अरेंज कर देंगे। और दूसरी साइड लगाई है मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस। तो आप यहाँ पे हरे धनिए की चटनी का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे ना आलू की स्टफिंग भी लगा सकते हैं या फिर प्याज की स्टफिंग लगा सकते हैं। तो आप इसे कई तरह से और कई फ्लेवर में बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इसे ऐसे ही बनाएं जैसे मैं बना रही हूँ, बस आपको ना एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको इसे कैसे बनाना है। उसके बाद चीले के जो चारों साइड है ना उन्हें इस तरह पलट देंगे और जो ब्रेड है उसे बीच में बिल्कुल पैक कर देंगे। अब बस एक दो बार इसे अलट पलट के और सेक लेंगे और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो ये एक तरीका हो गया इसे बनाने का। लेकिन अक्सर बच्चे जो होते हैं ना उन्हें चीज़ वाला सामान बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है, तो आप इसे ना चीज़ी फ्लेवर में भी बना सकते हैं। तो चलिए आपको यहाँ पे ना एक बना के और दिखा देती हूँ मैं। तो बस सिंपली जैसे हम चीला बनाते हैं उसी तरह इसे फैला देना है और जैसे ही ये ड्राई हो जाएगा तब इस पर थोड़ा सा बटर या फिर घी लगा के हम इसे पलट देंगे। उसके बाद हम वापस से ब्रेड लेंगे और सेंटर में रखेंगे। जिस साइड से हमने केचप लगाई है ना वो साइड हम नीचे रखेंगे और ऊपर रखेंगे प्लेन वाला साइड। तो वापस से मैंने थोड़ी सी यहाँ पे चटनी लगा दी है, वैसे इसे लगाना टोटली ऑप्शनल है। वैसे जब आप चीज़ वाला बनाएं ना तो यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस की जगह पे आप पिज़्ज़ा पास्ता सॉस का यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद हम लेंगे इस तरह एक चीज़ स्लाइस और बिल्कुल ब्रेड के बीच में मतलब इस तरह अरेंज कर देंगे। अब वापस से मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस ही लगाई है, आप यहाँ पे वापस से ना पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ही लगाइएगा। तो इस तरह जब आप बच्चों को ये नाश्ता बनाकर देंगे ना तो बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि मोस्टली सभी बच्चों को चीज़ बहुत अच्छी लगती है। तो एकदम नया फ्लेवर है, नई एकदम रेसिपी है, बच्चों को अच्छी भी लगेगी। और अगर आप अपने लिए बनाना चाहते हैं तब आप इसमें आलू और प्याज की स्टफिंग फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना एक ही नाश्ते में आपको दो तरह के बढ़िया से फ्लेवर मिल जाएंगे। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अब देखिए इसे भी ना वापस से चारों तरफ से बढ़िया से पैक कर लेंगे और अलट पलट के अच्छे से क्रिस्प होने तक हम इसे सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स वैसे आपको कैसी लग रही है आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो लीजिए यहाँ पे इसी तरह मैंने सारे sandwich बना के तैयार कर लिए हैं और उन्हें निकाल लिया है। और उसके बाद आप इसे ना पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से कट कर सकते हैं और गर्मा गर्म केचप के साथ या फिर हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही यूनिक सी एकदम नई रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो अगर आप रोज़ एक ही तरह का नाश्ता खाकर बोर हो गए हैं, कुछ डिफरेंट सा कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं, तब ये रेसिपी मस्ट है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। या फिर कभी-कभी क्या होता है हमारे घर पे ना अचानक से कोई मेहमान आ जाता है, तब समझ में नहीं आता है कि क्या बनाएं। तो अगर आपके पास तीन चार ब्रेड भी रखे हैं तब भी आपका काम हो जाएगा। एकदम नई और यूनिक रेसिपी आप उन्हें बना के फटाफट से खिला सकते हैं। तो I hope friends आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.